स्मय क्रिश्न, आप सब का स्वागत है हम आज चर्चा करेंगे कि हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए दुनिया में बहुत सारी चीजे हैं खाने के लिए बाजार जाएंगे तो आज कल की जमाने में तो पैक करकर के बहुत थोड़ा सा अमाउंट बहुत महगा प्राइस में आपको सुपर मार्केट में मिलेगा और कहीं भी मिलेगा बिसकेट, चॉकलेट, पिज़ा, बर्गर, क्या-क्या बहुत सारी चीज़े आपको ओर्डर करिये तो मिल जाएगा तो जब आप बाजार का सामान खाएंगे तो आपकी तवियत अवश्य खराब होगी बाजार से आपको कच्छा सामान सिर्फ खरीदना चाहिए जैसे फल, दूद, दही, दही भी नहीं खरीदना चाहिए दूद, और सबजियां, अनाज, यह सब पर कुकिंग घर में होना चाहिए क्योंकि जो व्यक्ति कुकिंग करता है उसकी भावना उसके अंदर जाती है तो घर में कुकिंग होना चाहिए, कुकिंग बाहर का cooked food नहीं खाना चाहिए जो cook करके pack किया हुआ food है, वो स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है पहली बात तो ये जान लीजिए कि बाहर का चीज हमको नहीं खाना चाहिए दूसरी बात अब घर में हमको सब कुछ लाके खाना चाहिए तो घर में क्या बनाना चाहिए तो उत्तम यही होगा कि घर में वही चीज बनाई है जो भगवान को भोग लगा सकते हैं यह उत्तम है, लेकिन यदि उत्तम नहीं मान पाते हैं, तो फिर हम थोड़ा सा सोचेंगे कि क्या करना चाहिए, तो पहला हो गया कि बाजार का नहीं खाना चाहिए, तो बाजार की चीज़ें भी हर प्रकार की ओती है, नॉन वेजिटेरियन, वेजिटेरियन, हेल्दी, नॉन हेल्दी, अलग-अलग प्रकार की चीज़ें होती है सबसे हेल्दी फूड वो है जो घर में बनाया जाए अच्छी चेतना से बनाया जाए नहा धोकर बनाया जाए और किचन को साफ सुत्रा रख कर बनाया जाए और भगवान को भोगर पित किया जाए तो भोगर पित करेंगे तो फिर आपको परहेच करना पड़ेगा बहुत सारी चीजें नहीं खानी पड़ेंगी यह आपको मानना पड़ेगा तो ये सब लोग नहीं राजी होंगे इस बात के लिए कि हम सिर्फ वही खाएं जो भगवान को भोग लगता है तो कम से कम पहली बात तो ये आपको करना चाहिए कि कम से कम non-vegetarian चीज़ ना खाएं है ना non-vegetarian ना खाएं क्योंकि हमारा शरीर non-vegetarian है ही नहीं मनुष्य की जो सन रचना है शारीरिक रचना जो है शारीर के अंदर का जो सिस्टम है डाइजेशन का वो non-veget पचाने के लिए नहीं है जो non-vegetarian आनिमल्स होते हैं प्राणी होते हैं उनका इंटेस्टाइन छोटा होता है और दातें नुकीली होती है तो जब वो non-veget खाता है तो वो शरीर से बहुत जल्दी निकल जाता है क्योंकि उसका उसी तरीके का शरीर बना होता है पर हमारी आथ बहुत लंबी होती है और non-veget पचाना आसान कार्य नहीं है तो बहुत दिनों तक वो रह जाता है और नुकसान करता है एक ये कारण है दूसरा कारण है किसी भी प्राणी को मारेंगे जैसे कि हमारे अंदर जान है उसके अंदर भी जान है तो वो दुखी होगा उसको मारेंगे कश्ट होगा तो कश्ट होने के बाद हमको भी उसका परिनाम भुगतना पड़ेगा तो नहीं मारना चाहिए तो आप कहेंगे कि फिर तो हम पालक मेथी को भी मार के खाते हैं हाँ हम पालक और मेथी धनिया पत्ता के पौधों को भी मारते हैं मतलब उसको जड़ से उखारते हैं तो वो भी मर जाता है इसलिए हमको भगवान को भोग लगा के खाना चाहिए और अनाज तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अनाज बगरा तो सुख जाते हैं फिर हम घर में लाते हैं तो हमें कम से कम नान विजन एक खाना चाहिए और जो नशय की चीज़े होती है बजार में तो आपको सब कुछ मिलता है गुठखा, तंबाकू और पता नहीं क्या-क्या बहुत सारी चीज़ें खाने की पीने की मिलती है जो शरीर को बहुत नुकसान करता है जितने भी बिमारियां होती हैं आजकल ब्लेड प्रेशर, हार्ट प्रॉब्लम, डाइबिटीज यह सब का रूट कॉज है सही खाना नहीं खाना तो सही समय पर नहीं खाना और सही खाना नहीं खाना भगवान ने कहा है भगवद गीता में युक्ता हार विहार अस्या, युक्त जेस्टस से करमसु, युक्त स्वपन अवबो धस्या, योगो भवती दुखा हा, जब हम अपने आहार को सही कर रहेंगे, और कुछ अपने शरीर को चलाने के लिए कुछ नियमू का पालन करेंगे, एक्सराइज वगर करेंगे, तो उनको डंग से चलाएंगे यानि कि जो भी बजार में मिल रहा है वो सब हमारे खाने के लिए लायक नहीं है जितने भी सजीव हैं वो सब हम खा लेंगे ऐसा नहीं है जो हमें खाना चाहिए वो खाना चाहिए आयुर्वेद शास्त्र जो है वो हमको बता सकता है कि हमें क्या ख कुछ खाते हैं तो इसलिए इतने गयन चीता समय करते हैं सब के घीवन में। खाने का समय निश्चित होना चाहिए और झाक जीएवन क क्षा उGO लीटि या मरी होता है रजोगुनी क्या होता है तमोगुनी क्या होता है तो जो चीज बहुत सात्विक पदार्थ है जिसमें कि जादा मसाला नहीं है जादा तेल नहीं है और जादा फ्राइड नहीं है और रस युक्त है फ्रेश है वो हमारे शरीर को फाइदा करता है और समय पर खाएंगे तो इस इस प्रकार से अगर आप जीवन जीएंगे तो आपको heart problem, blood pressure, diabetes यह सारी चीजों से चुटकारा मिल जाएगा और जो आपका स्वास्त अच्छा रहेगा तो आपकी सोच भी अच्छी रहेगी आप अपने जीवन में ज्यादा negative नहीं सोचेंगे positive सोचेंगे तो धर्म की है यदि आप आपको भगवान की भक्ति करना पसंद है और आप थोड़ा थोड़ा समय निकाल के भगवान की भक्ति करना शुरू कर दिये हैं तो बहुत अच्छी बात है आपके घर में इसके सिवाय थोड़ा सा और क्या कर सकते है कि जो आपके घर में ऐसा चीज आता है ज या छोटे से लड़ू को पाल है कुछ भी जो आपके घर में रहता है पूजा के स्थान पे वहाँ पे वो पदार्थ को ले जाके उसमें तूलसी का पत्ता धो करके और रख दीजिए और भगवान को बोलिए निवेदन करिए कि भगवान आप पहले गरहन कर लेजिए फिर भगवान तो पूरा खतम नहीं करेंगे आपको पता है भगवान तो अपने दृष्टी से ही खा लेते हैं तो भगवान जो भी आपने बनाया भगवान के सामने रखा 10-15 मिनट उसके बाद उसको जो आपके बरतन में बनाया था उस बरतन में डाल करके फिर पूरे घर के लोग खाईए जितने पदार्थ आप सात्वी तरीके से बनाते हैं वो सब को आप भगवान के सामने अर्पित करें और खास करके जितने माताएं हैं, बहने हैं और बच्चियां हैं जो कुकिंग करती हैं वो ये चीज़ शुरू कर सकती है जो हस्बेंस हैं, जितके भाई हैं बड़े पती हैं ये तो उनकी जिम्मेदारी नहीं है ये तो घर की लेडिस की जिम्मेदारी है जो आप मेरा वीडियो सुन रहे हैं, देख रहे हैं करिपा करके थोड़ा सा परिवर्तन अपने जीवन में करिए आपको बहुत अच्छा होगा आप देखिएगा ये परिवर्तन करके हरी बोल यदि कोई प्रशन है तो आप अवश्य पूछिए कमेंट बॉक्स में, हरी बोल